तो HSC CT base पर एक SCHOLARSHIP TEST हो रहा है, उसमें किसी भी एग्जाम की तैयारी करने वाला बच्चा पार्टिसिपेट कर सकता है, वो चाहे सीजीएल का हो, सीएचएसएल का हो, केवीएस का हो, एचपीएससी का हो, हरियाणा सिविल सर्विस का हो। तो कुछ चेंजमेंट किए हैं syllabus को लेकर। वो रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, पहले ऐप डाउनलोड कीजिए, डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक है study mantra का, या प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए, ठीक है। ये रोहतक एकेडमी एम्स के साथ हमारा कोलेब्रेशन हुआ है इस SCHOLARSHIP TEST को, क्योंकि उनकी ऑफलाइन बहुत अच्छी अकेडमी, बड़ी अकेडमी है, जहाँ पर बच्चों को बैठने के लिए अच्छी सुविधा है। टेस्ट 12 बजे होगा, 12 से लेकर 1:30 तक। 2 जनवरी को ये टेस्ट होगा, 2 जनवरी 2023 को। वहीं पर सारे study mantra की टीम भी मिलेगी, एम्स की टीम भी मिलेगी, एक मोटिवेशन सेमिनार भी होगा। बहुत अच्छी चीज़ें आप वहाँ पर सीख के जाओगे कि आने वाले एग्जाम में किस तरीके से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या syllabus रहेगा, जैसे बोले कि सर कुछ ज़्यादा कीजिए, ज़्यादा का मतलब कुछ अच्छा कीजिए कि सर हरियाणा जीके बिना काम नहीं चलेगा, तो हरियाणा जीके 15 से 20 नंबर की कर दिए भाई, ठीक है। मैंने पहले बोला था कि हरियाणा जीके सिर्फ हम 5 नंबर की करेंगे, लेकिन हमने हरियाणा जीके का पोर्शन बढ़ा दिया है, ठीक है। इसमें रीजनिंग का पोर्शन वही रखेंगे हम, 15 नंबर की रखेंगे। इसमें जो मैथमेटिक्स का पोर्शन है वो 15 नंबर का रखेंगे, इंग्लिश का जो पोर्शन है वो 15 नंबर का रखेंगे। यहाँ पर हम हिंदी सिर्फ 10 नंबर की करेंगे, 5 नंबर कम करेंगे, क्योंकि हमने जो नेशनल जीके है वो थोड़ी सी बढ़ानी है, क्योंकि नेशनल जीके का पोर्शन और पेपरों में बहुत आता है, ठीक है। तो हिंदी हम सिर्फ 10 नंबर की करेंगे। तो टोटल अगर एवरेज करोगे तो ये कितने का हो गया, 45 और 15 कितने, 60 और 10 70, 70 नंबर का होगा ये आपका, ठीक है। अब 70 नंबर में आपका कौन सा पोर्शन बचा, 30 नंबर बच गया आपके, ठीक है। कि 30 क्वेश्चन क्या डालोगे सर, अब 30 में हम लगभग 8 से 10 क्वेश्चन साइंस के डालेंगे, ठीक है। इसमें हम 5 से 7 क्वेश्चन पॉलिटी के डालेंगे, 5 क्वेश्चन ज्योग्राफी के डालेंगे, 3 क्वेश्चन इकोनॉमिक्स के डालेंगे, बाकी जो स्टैटिक जीके का पोर्शन है 5 क्वेश्चन उसके डालेंगे। और तो लगभग अगर आप कैलकुलेट करोगे 8 और 3 11, 11 और 15 16, 16 और 10 कितने हो गए 26, और 26 25 मान लो, ये यहाँ पर कम कर देंगे दो क्वेश्चंस, तो 5 क्वेश्चन आएंगे बेटा करंट अफेयर्स के, वो होगी नेशनल करंट अफेयर, ध्यान रखना, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले सकते हो, एक भी क्वेश्चन इधर उधर नहीं होगा, सेम पोर्शन रहेगा हरियाणा का सबसे बड़े SCHOLARSHIP TEST का, कोई भी बच्चा इसमें आ सकता है, ठीक है। ऐप डाउनलोड कीजिए, ऐप में टेस्ट सीरीज में जाके आप लिखोगे, वहां पर SCHOLARSHIP TEST के नाम से रजिस्ट्रेशन होगा, 50 रुपए आपके वहां पर सिर्फ 50 रुपए कटेंगे, ठीक है, क्योंकि इतना तो वो चाय वाय का भी खर्चा हो जाएगा, वहां तुम थोड़े वैसे ही आओगे, बहुत कुछ खर्चा करके जाओगे, तो 50 रुपए रजिस्ट्रेशन फीस है। अब सर इसका इनाम क्या है, तो इनाम तो आपको पता ही है, इनाम बहुत ज्यादा है। 1 लाख रुपए टॉपर को मिलेंगे।
ठीक है, कोई भी हो सकता है बच्चा, ठीक है। अब बोलो कि कई बच्चे बोलेंगे सर दो तीन इकट्ठे आ गए, तो दो तीन को इकट्ठे का भी कुछ तो सोल्यूशन करेंगे, ऐसा नहीं है कि एक लाख रुपए एक को ही देंगे, फिर तो ज्यादा खर्चा होगा, ठीक है। फिर क्या करेंगे, इक्यावन हजार रुपए देंगे, फिर इकतीस हजार रुपए, दूसरा इकतीस कर दिया है भाई, सॉरी सॉरी, दूसरा इकतीस कर दिया है, क्योंकि सारी मेरी थोड़ी चलेगी, study mantra की टीम की चलेगी, एम्स वालों की भी चलेगी, हाँ, क्योंकि खर्चा दोनों को आधा आधा है, तो इकतीस, फिर इक्कीस हजार होंगे, फिर ग्यारह हजार रुपये होंगे, फिर इक्यावन सौ रुपये होंगे। कन्यादान चल रहा है पूरा का पूरा, ऐसा ही होता है, बता एक लाख में तो हमें छोरी का बात भरा, हाँ ठीक है। फिर क्या होगा, इक्यावन सौ के बाद इकतीस सौ होंगे, फिर इक्कीस सौ होंगे, फिर ग्यारह सौ होंगे, और फिर पांच सौ पांच सौ ये बहुत सारे बच्चों को दिए जाएंगे अगर उनका बहुत अच्छा स्कोर है। अब अगर ये कोई बच्चा बोले कि सर मेरे तो अस्सी प्लस हैं, अस्सी प्लस वाला चाहे कोई भी पोजीशन ना आई हो, अस्सी प्लस कोई भी पोजीशन ना आई हो, तो उनको पांच सौ पांच सौ रुपये दिए जाएंगे भाई, ठीक है। चाहे वो आए बच्चे पांच सौ, तो वो बच्चे आए पांच, जिनका स्कोर अस्सी प्लस है तो पांच सौ पांच सौ रुपये उनको भी दिया जाएगा एक मोटिवेशन के तौर पर, ठीक है। साइंस मंत्रा की बुक भी आप बच्चों को प्रोवाइड करवाई जाएगी, वो देखेंगे किन बच्चों को दी जाएगी, इनको तो मिले ही मिलेगी साइंस मंत्रा की बुक फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। हरियाणा दूरदर्शन जो मंत्रा पब्लिकेशन से आती है, जिसके लेखक sunil boora sir है, हरियाणा दूरदर्शन, इसका न्यू एडिशन उसी दिन पब्लिश करेंगे, ये भी बच्चों को बुक फ्री में दी जाएगी, ठीक है। एक अच्छा सेमिनार होगा जहां पर हम और आप मिलकर बातें करेंगे, एक दिन अपने लिए और हमारे लिए निकाल लेना, ठीक है। तो दो जनवरी दो हज़ार तेईस को रोहतक में मिलते हैं एम्स अकेडमी में, राजीव चौक के पास है। इंक्वायरी नंबर आप नीचे कमेंट सेक्शन में ले सकते हैं, कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट अपना कमेंट डाल देना, ठीक है। लव यू सभी को, बेस्ट ऑफ लक। कोई भी इंक्वायरी हो तो कमेंट कर देना, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक दिया गया है, वहां से ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। चलो बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत। हाँ, इंक्वायरी नंबर अगर आप किसी भी बैच के बारे में या किसी और चीज के बारे में पूछना चाहते हो, seven nine double eight five four five four six three, इस नंबर पर आप कॉल करके अपना इनरोल के बारे में कुछ भी पूछ सकते हैं, कोई भी इंफॉर्मेशन आप ले सकते हैं। चलो बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत।